स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Examen-Suresh Malviya Sir पर। तो दोस्तों मेरे पास काफ़ी मैसेज आ रहे थे ओबीसी आरक्षण से रिलेटेड, जैसे कि आप एक मैसेज देख सकते हैं कि जबलपुर हाईकोर्ट का बड़ा फैसला, ओबीसी आरक्षण पर लगाई रोक, है ना। और ये पटवारी भर्ती पर इसका कुछ असर का भी बात चल रही है कि पटवारी भर्ती से संबंधित इसमें याचिकाएं लगी हैं। सर स्टूडेंट पटवारी भर्ती में क्या प्रभाव पड़ेगा थोड़ा बताइए, बच्चे परेशान हो रहे हैं। ऐसे मेरे पास ढेर सारे मैसेज आए हैं। तो मैं जैसे कि एक मैसेज ये है कि इन्होंने भी ये, तो ये जो यूट्यूबर हैं ये ऐसे खबर चला चला के, ये देखिए हेलो सर मैं ओबीसी से सिलेक्टेड हूँ, अब ओबीसी का ये इशू हो रहा है, क्या होगा सर, बहुत टेंशन है। तो इस तरीके से बच्चों में टेंशन है। ये देखिए यहाँ पर ये सोनू ने भी मैसेज किया है। तो ऐसे ऐसे कई सारे बच्चे हैं जो लोग मैसेज कर रहे हैं। तो मैं इन सब के लिए आ, ये चैट ग्रुप है, यहाँ पर मैंने डिटेल्स डाल दी है, तो आप लोग देख सकते हैं। जिन लोगों जो लोग चैनल से नहीं जुड़े हैं उन लोगों के लिए मैं बता दूं, ये देखिए ये मैंने जो पटवारी की नोटिफिकेशन है वहाँ से ये स्क्रीनशॉट लेके डाला है। इसमें आप पढ़ सकते हैं कि पटवारी का पद जिला स्तरीय संवर्ग पद है, मतलब ये जिले स्तर का पद है, ये स्टेट कैडर का पद नहीं है। अतः जिला स्तर पर लागू पदों का आरक्षण एवं रोस्टर का प्लान चयन प्रक्रिया के दौरान किया जाना सुनिश्चित किया जाएगा, जो कि 100 बिंदु का एक रोस्टर है, ठीक है ना। तो जो जिले वाइज रोस्टर है वहाँ पर हर एक जिले में हर अलग अलग प्रकार से आरक्षण दिया जाता है और इस पर माननीय सुप्रीम कोर्ट ने मंजूरी प्रदान करी है जिले वाइज रोस्टर पे। अभी ये पंचायत और ये जो नग, जो परिषद के चुनाव हुए थे, पंचायत और परिषद चुनाव, तो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के, तो उनमें जिले वाइज रोस्टर को मान्यता सुप्रीम कोर्ट ने प्रदान करी थी और वहाँ पर हर एक जिले में ओबीसी, एससी, एसटी के अलग अलग जो थी सीटें थी। सेम टू सेम यहाँ पर पटवारी में ये बहुत पहले से है, जिला जिला स्तरीय जो रोस्टर है, आप लोग चाहें तो जीएडी की वेबसाइट पर देख सकते हैं रोस्टर में किस जिले में कितना परसेंट रिजर्वेशन है, और उसी रिजर्वेशन के आधार पर पटवारी की भर्ती निकली थी। और वहाँ पर आपको हर एक ज़िले में आप देखेंगे कि ज़रूरी नहीं किस किसी ज़िले में ओबीसी सत्ताईस परसेंट होगा, किसी ज़िले में चालीस परसेंट होगा, किसी ज़िले में पंद्रह परसेंट ही ओबीसी सीट होंगी, है ना। तो इस तरीके से आप लोग उसमें देख पाएंगे। तो ये जो तर्कहीन तरीके से जो लोग केस कर रहे हैं तो वो लोग तो पहले ही उनके केस गिर जाएंगे और जब ये चीज़ सामने आएंगी तो अभी तो खैर इस पर कुछ है ही नहीं है। मैंने यहाँ पर ये लिख के भी दिया है कि ओबीसी आरक्षण केस का पटवारी अभ्यर्थियों से कोई संबंध नहीं है, क्योंकि पटवारी का पद जिला स्तरीय पद है और जिला स्तरीय रोस्टर को सुप्रीम कोर्ट की मंजूरी हाल ही में पंचायत चुनावों के दौरान प्रदान की गई थी। जिलों का आरक्षण अलग तरीके से दिया जाता है, इसीलिए हर जिले में प्रत्येक श्रेणी के लिए अलग अलग पद हैं। आप लोगों का जिले वाइज Cut Off भी बना है, है ना, आप लोगों को पता होगा कि किस जिले में कितना Cut Off गया है। नहीं तो अगर ये स्टेट कैडर का पद होता तो पूरा combine cut off combine seat होती है और फिर आपसे जिलों का प्रेफरेंस भरवाया जाता बाद में, है ना। जैसे कि शिक्षक भर्ती में होता है, पहले इकट्ठा Cut Off आता है, फिर आपसे जिलों का वो भरवाया जाता है। तो ये सब चीज़ें होती हैं। तो बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है, कोई टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है, बिंदास रहिए। सभी चीज़ें जल्दी जल्दी हो रही हैं और कमेटी भी बैठ चुकी है। कमेटी ने सोलह तारीख और सत्रह तारीख को बुलाए हैं। जिन लोगों के पास भी भाई आपके पास जो भी शिकायत करता है, जिनके पास जो भी सबूत हैं, ऑथेंटिक सबूत लेके और कमेटी के पास जाइए आप और अपनी बात रखिए। आप लोग ऑथेंटिक तरीके से रखिए, हवाबाजी में बिल्कुल ना करें, क्योंकि हवाबाजी करने में और सबूत देने में बहुत अंतर होता है। तो आप लोग जाइए, है ना, एक दूसरे के सर पर मत डालिए, क्योंकि <laughs> जाना आप ही लोगों को है। तो जाइए वहाँ पर और अपने अपने सबूत वहाँ पर दीजिए। समझ रहे हैं ना बात को। तो और ये अच्छी व्यवस्था कर दी है गवर्नमेंट ने कि जो व्यापम से जो डेटा लेना था, ईएसबी से डेटा लेना था, जो इधर उधर का डेटा था, वो डेटा तो ऑलरेडी समिति के पास है ही, कमेटी के पास है ही। तो अभी जो लोग पहले से ही माइंडसेट बना के चले थे, कुछ संगठन वगैरह, इनके पास तो कुछ है ही नहीं है। मतलब अभी वो बीएड वाला फैसला आया है, उस पर पैसे लेके उस पर केस करेंगे, आंदोलन करेंगे, तो बच्चों को ऐसे ही इन्होंने पैसा ले लेके बर्बाद कर दिया है। तो ये लोग कुछ नहीं करेंगे, बच्चे भी समझदार हैं, आप लोग समझ जाओ कि कुछ नहीं होना। और ये ओबीसी का केस भी बिना मतलब का लगा दे रहे हैं, तो थोड़ा पढ़े लिखे लोगों समझदारी से काम लो, है ना, ना तो टेंशन लेने की ज़रूरत है। और ये बढ़िया मास्टर स्ट्रोक चल दिया गवर्नमेंट ने कि जिसके पास देखो वो तो अपनी तरफ से कर ही रहे हैं जाँच, बाकी आपके पास जो भी सबूत हैं आप लोग लेके जाइए। और उन्होंने बोला है कि आप अपना आईडी और अपने जो भी समस्त दस्तावेज हैं वो लेके जाइए, मतलब कि आप अपना स्कोर कार्ड है ना, एडमिट कार्ड और अपना आधार कार्ड ये लेके जाएंगे, क्योंकि बाहरी लोगों को उन्होंने, जहाँ तक मेरे सुनने में ये आ रहा है कि बाहरी लोगों को वो लोग आने नहीं देंगे, नेता लोगों का वहाँ पे कोई काम नहीं है, जाएगा स्टूडेंट जाएगा उसकी वहाँ पे सुनी जाएगी, आप जाइए आपकी बात सुनी जाएगी, ठीक है। ऑथेंटिक तरीके से आप अपनी बात रखिए, कैसा क्या है। अभी किसी का वीडियो दिखाना, ये दिखाना, वो दिखाना, उससे कुछ वो होगा नहीं, है ना। तो कमेटी के पास जाइए, अपनी बात रखिए। और जो लोग बोल रहे हैं कि रिपोर्ट लेट होगी, लेट होगी, हर एक जिले का ऐसे बुलाएंगे, देखो दोस्तों कोई नहीं जाता है जिले वाइज। और जो अभी चार जिले के बुलाए हैं ना, भोपाल जिले के एक दिन बुलाए हैं, तो उससे पता चलेगा कि जो मेन डिस्ट्रिक्ट है, होम डिस्ट्रिक्ट जहाँ से आ, कमेटी बनी हुई है, वहाँ से कितने लोग आते हैं। तो ज़्यादातर जो आवेदन और जो शिकायतें पहुँचेंगी वो भोपाल से पहुँचेंगी, तो वो पहले ही दिन पहुँच जाएंगी, फिर उनका डुप्लीकेशन होता रहेगा। फिर विदिशा रायसेन सीहोर का सत्रह तारीख को बुलाया है, उससे उनको अंदाज़ा लग जाएगा कि कितना पानी में कौन है, तो फिर उस हिसाब से वो एक ही डेट, जहाँ तक तो अभी यही सत्रह ही तारीख फाइनल डेट है, उसके बाद अगर वो कोई एक दो डेट अगर डिसाइड करके बीस बीस जिले या फिर पूरे जिलों के लोगों को एक साथ भी वो बुला सकते हैं। और जांच को इकतीस अगस्त जो टाइम लिमिट है उसमें पूरा करने की पूरी कोशिश की जा रही है, कोई जांच लेट नहीं हो रही है, सभी कुछ है। बस ये है कि ये इन लोगों का मुंह बंद हो जाएगा कि आ, हमारी सुनवाई नहीं हुई है। तो इनके सबूत हैं, ये दे दें, इनके पास जितने भी हैं, बस ये ना बोलें अब अभी कल तक ये शेर बन रहे थे कि हम हम तो इतने बड़े वो हैं, आ, क्या बोलते हैं वो टॉम वो होता है ना, क्या बोलते हैं वो, मेरे को तो नाम नहीं याद आ रहा, वो हॉलीवुड की मूवी थी, वो जासूस रहता था उसमें, है ना। तो वो उस तरीके के जासूस ये लोग बनते हैं। तो भाई ठीक है, आप लोग जासूस हो तो दो ना, सबूत दे दो अपने, है ना। स्क्रीनशॉट अगर कहीं पे पेपर वायरल हुए हैं तो उसके स्क्रीनशॉट दे सकते हैं आप। और, और अगर आपको कोई संदेह हो, कहीं पे किसी के खिलाफ एफआईआर हुई हो तो उसकी एफआईआर की कॉपी दे सकते हैं। ऑथेंटिक चीज़ दीजिए, बाकी ये फालतू की बातें इधर उधर की बनाई हुई चीज़ें नहीं चलेंगी। बाकी आपको देना है दिव्यांगता के दे सकते हैं, तो उससे बिल्कुल आप दीजिए, दिव्यांग लोगों को पकड़ा जाएंगे, उनके नाम पहले ही आ जाएंगे। जो भी आपको देना है सेक्स सर्टिफिकेट वाला वो दे दीजिए, उससे भर्ती पे कोई असर नहीं पड़ेगा, वो तो बाद में पकड़ा जाएंगे, वो सामने वाला जो भी उसका रिप्लाई देगा वो दे देगा। तो ये सब चीज़ें जैसा भी आपको लगे वो आप लोग दीजिए और सभी लोग बिल्कुल निश्चिंत रहें, जल्दी ही ज्वाइनिंग होगी। और जैसा कि नोटिफिकेशन में भी लिखा है कि नब्बे दिन के अंदर ज्वाइनिंग कराना कंपलसरी है, तो नब्बे दिन के अंदर आपको बहुत कुछ सकारात्मक देखने को मिलेगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम।